हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। चलिए आज लेके आए हुए हैं कुछ क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह सब्जेक्टिव क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन है कि अंतर डिफरेंस बिटवीन से है और यह क्लास ट्वेल्व के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह क्वेश्चन chemistry का vvi question है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, परासरण और विसरण में विभेद उत्पन्न करें। तो आप जानते हैं परासरण और विसरण में विभेद अन, क्या अंतर स्पष्ट करना है और उसके बाद अब अंतर बताना है। उसके बाद धनात्मक विचलन और ऋणात्मक विचलन, धनात्मक विचलन और ऋणात्मक विचलन में अंतर बताएं। उसके बाद आपका तीसरा क्वेश्चन अभिक्रिया की आणविकता और अभिक्रिया की कोटि में अंतर बताना है, ठीक है। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन में अंतर बताएं। उसके बाद आपका क्वेश्चन अगला है कि शॉटकी दोष और फ्रेंकल दोष में अंतर बताएं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है, ध्यान दीजिए, वह चौथा क्वेश्चन के बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन आपका है कि पांचवा क्वेश्चन देखिए दिया है कि आदर्श शॉटकी दोष और फ्रेंकल दोष में अंतर बताएं। पांचवा क्वेश्चन है शॉटकी दोष और फ्रेंकल दोष में अंतर बताएं। उसके बाद क्या है, छठा नंबर क्वेश्चन है भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण में अंतर बताना है, ठीक है। उसके बाद द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड क्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका आठवां नंबर क्वेश्चन है अवशोषण और अधिशोषण में अंतर बताएं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है लायोफिलिक के कोलाइड और लायोफोबिक कोलाइड में अंतर बताएं, ठीक है। उसके बाद दसवां क्वेश्चन है मेथनोइक अम्ल और इथेनोइक अम्ल में अंतर बताएं। उसके बाद आपका डीएनए और आरएनए में अंतर बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन ये सब क्वेश्चन वाला है और यह क्वेश्चन हर साल क्या करता है, रिपीट करते रहता है, कुछ कुछ क्वेश्चन इससे आता है, इसलिए आपको याद रखना जरूरी है और यह क्वेश्चन आप जरूर देख के जाइएगा क्योंकि इसमें से दो तीन क्वेश्चन टकरा जाएंगे, ठीक है। देखिए ध्यान दीजिए, अब आपका बारह नंबर क्वेश्चन है थर्मोप्लास्टिक बहुलक और थर्मोसेटिक बहुलक में अंतर बताना है। उसके बाद तुम जो तेरहवां नंबर क्वेश्चन है मोलरता और मोललता में अंतर, मोल क्या है, मोलरता और मोललता में अंतर बताना है। उसके बाद मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल में अंतर बताना है, यानी मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल में अंतर बताना है, जो चौदह नंबर क्वेश्चन है। और आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए, इथेनॉल और एसिटल्डिहाइड में अंतर बताना है, इथेनॉल और एसिटल्डिहाइड में अंतर बताना है। उसके बाद पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है ध्यान दीजिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है फेनॉल और कार्बोक्सिलिक अम्ल में अंतर बताना है। अगला क्वेश्चन है एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर बताएं, एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है कि फॉर्मिक अम्ल और एसिटिक अम्ल में अंतर बताएं। फॉर्मिक अम्ल और एसिटिक अम्ल में अंतर बताएं। अगला आपका है प्राइमरी, सेकेंडरी एवं टर्सरी अल्कोहल में अंतर करें। ल्यूकास टेस्ट हो गया और एक और टेस्ट है, ठीक है, तो ल्यूकास टेस्ट याद कर लीजिएगा तो इसमें, लेकिन इसके पहले ये पूछा हुआ था क्वेश्चन, ठीक है, इसलिए इस बार कम चांस है कि ये क्वेश्चन आए, लेकिन देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है एल्कोहल और फेनॉल में अंतर बताना है, और थर्मोसेटिक, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग ये पहले ही बता दिए हैं, ये क्वेश्चन उधरे था, ठीक है। अब ये क्वेश्चन हो गया और ये बहुत ही क्वेश्चन अच्छा है, आप क्या कीजिएगा इसको एक बार जरूर देख लीजिएगा और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए यहीं तक रहने देते हैं इस वीडियो में, आगे बताएंगे आपको शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन के वीडियो बनाएंगे और आप देख कर जाइएगा, उसमें से ठीक है जितना क्वेश्चन है उसमें हम बताएंगे तो आधा से ज़्यादा क्वेश्चन टकरा जाएगा, ठीक है। और उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन भी बताएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन में वही तेरह चौदह क्वेश्चन होगा और उसी से क्वेश्चन आएगी, ठीक है। चलिए इतना ही तक रहने देते हैं, वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों को जरूर बताइएगा।